दोस्तों, अगर आप Credit Card का बैलेंस bank account में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में हम Credit Card का बैलेंस bank account में कैसे ट्रांसफ़र करते हैं, इसका आज हम आपको लाइव प्रोसेस करके दिखाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आप PhonePe application को ओपन करेंगे, आपके सामने एप्लीकेशन का कुछ इस टाइप का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। Credit Card का पैसा बैंक में ट्रांसफ़र करने के लिए यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा रेंट पेमेंट का, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही अब आप नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे आपको टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करेंगे, यहाँ बॉक्स पे टिक करेंगे। अब आप नीचे गेट स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही अब आप नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे और यहाँ पे आप अमाउंट इंटर करेंगे। तो आपने Credit Card से बैंक में कितना अमाउंट ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको अमाउंट इंटर कर देना है। और यहाँ पे प्रॉपर्टी नेम में आपका बैंक में क्या नाम है तो यहाँ पे आप नाम इंटर करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे नेम इंटर कर देते हैं। प्रॉपर्टी नेम इंटर करने के बाद अब आप नीचे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने नेक्स्ट पेज खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पे लैंडलॉर्ड नेम में तो यहाँ पे आपको नेम इंटर कर देना है। तो यहाँ पे आप वही नेम इंटर कर सकते हैं जो आपका बैंक में नाम है। तो यहाँ पे आपको वही नाम इंटर कर देना है जो आपका bank account में नाम है। नेम इंटर करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं मोबाइल नंबर, ये ऑप्शनल है। अगर आप यहाँ पे मोबाइल नंबर इंटर करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट नंबर की लिस्ट मिल जाए, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप कॉन्टैक्ट नंबर से भी यहाँ पे मोबाइल नंबर आप सेलेक्ट करके मोबाइल नंबर इंटर कर सकते हैं। नहीं तो ये ऑप्शनल है, आप इसको छोड़ भी सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं pay to landlord account. Credit Card का पैसा आप दो तरीके से ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आप bank account के जरिए भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, आप भीम यूपीआई आईडी के जरिए भी पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। bank account के जरिए पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए आप यहाँ एडेड bank account पे क्लिक करेंगे तो PhonePe में आपका जो भी bank account ऐड होगा, अगर आप उसी अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो यहाँ बैंक सेलेक्ट करेंगे, अकाउंट सेलेक्ट करेंगे। अगर आप अदर bank account को ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ आप नीचे प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको पॉपुलर बैंक देखने को मिल जाएगी। तो आप जिनका भी bank account में पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो उनका अकाउंट किस बैंक में है तो यहाँ पे आप बैंक सेलेक्ट करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे बैंक सेलेक्ट कर लेते हैं। तो जिनको भी हम यहाँ पे पैसा ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो उनका अकाउंट है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, तो हम यहाँ पे state bank of India select कर लेंगे। और यहाँ पे आप अकाउंट नंबर इंटर करेंगे और यहाँ पे आप कंफर्म करेंगे अकाउंट नंबर और यहाँ पे आप आईएफएससी कोड इंटर करेंगे। या आईएफएससी कोड यहाँ पे रिक्वायरमेंट नहीं है, अगर आप आईएफएससी कोड इंटर करना चाहें तो आप इंटर कर सकते हैं। और यहाँ पे आप अकाउंट होल्डर का नाम इंटर करेंगे और यहाँ पे आप फ़ोन नंबर इंटर करेंगे, ये भी ऑप्शनल है। अगर आप फ़ोन नंबर इंटर करना चाहें तो आप इंटर कर सकते हैं। और यहाँ पे आप निकनेम इंटर करेंगे, ये भी ऑप्शनल है। तो चलिए हम यहाँ पे सारी डिटेल फिल कर देते हैं। सारी डिटेल फिल करने के बाद अब आप नीचे कंफर्म पे क्लिक करेंगे।
कंफर्म पे क्लिक करते ही आपके सामने नेक्स्ट पेज खुल के आ जाएगा। तो आप जिनके भी अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र करेंगे तो यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर और नाम लिख के आ जाएगा। अब आप नीचे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करते ही यहाँ पे आप देख सकते हैं पे यूजिंग Credit Card. तो यहाँ पे आप यूपीआई आईडी के जरिए भी यहाँ पे आप पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे Credit Card से पैसे ट्रांसफ़र करेंगे bank account में। अब आप नीचे प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने नेक्स्ट पेज खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपको बिल डिटेल देखने को मिल जाएगी। आप जिनके भी अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं यहाँ पे आपको नाम, अकाउंट नंबर और बैंक देखने को मिल जाएगी और यहाँ पे आपको अमाउंट देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आपको चार्ज भी देखने को मिल जाएगा, एडिशनल प्रोसेसिंग फीस इंक्लूसिव आप जीएसटी आप रुपीस। तो यहाँ पे आपको 1.3% का आपको चार्ज देना पड़ सकता है अगर आप Credit Card का पैसा bank account में ट्रांसफ़र करते हैं। और यहाँ पे आप इंटर करेंगे Credit Card के नंबर और यहाँ पे आप Credit Card का एक्सपायरी मंथ इंटर करेंगे, यहाँ पे आप एक्सपायरी ईयर इंटर करेंगे और यहाँ पे आप सीवी नंबर इंटर करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे सारी डिटेल फिल कर देते हैं। Credit Card की डिटेल इंटर करने के बाद अब आप नीचे पे रेंट पे क्लिक करेंगे। पे रेंट पे क्लिक करते ही आपका यहाँ पे प्रोसेसिंग योर ट्रांजैक्शन, तो यहाँ पे आपका ट्रांजैक्शन अभी प्रोसेसिंग में है, तो आपको यहाँ पे थोड़ी देर वेट कर लेना है।
आपके बैंक के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी ऑटोमेटिक डिडक्ट कर लेगा।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा Credit Card का पैसा bank account में ट्रांसफ़र हो चुका है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं योर रेंट पेमेंट 1013 is successful, it may take up to 1 two working days. तो एक या दो वर्किंग डेज में आपका यहाँ पे अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप और भी डिटेल देखना चाहें तो यहाँ आप व्यू डिटेल पे क्लिक करके तो यहाँ पे आप और भी डिटेल देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको अमाउंट और कन्वीनियंस फीस, जीएसटी और यहाँ पे आपको सारी डिटेल देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डेबिट फ्रॉम, तो जो भी आपके Credit Card से अमाउंट यहाँ पे बैंक में ट्रांसफ़र किया गया, यहाँ पे आपको Credit Card के नंबर देखने को मिल जाएगी। तो जैसा कि 24 घंटे के अंदर ही हमारा Credit Card का बैलेंस bank account में आ चुका है। यहाँ पे आपको अमाउंट देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आपको ट्रांजैक्शन डिटेल देखने को मिल जाएगी। तो ऐसे दोस्तों आप Credit Card का बैलेंस bank account में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आशा करता हूँ दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।